नमस्कार दोस्तों, आप सबको स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल free computer tricks में। तो दोस्तों, पीएम सूर्य घर मीन्स मुफ्त बिजली योजना जो कि भारत सरकार की तरफ से लागू किया गया है, उसकी जो सब्सिडी स्लैब है वो आज हम बात करेंगे। यानी कि आपको कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपको सब्सिडी कितना दिया जाएगा, वो सारे डिटेल्स इस वीडियो में हम कवर करेंगे दोस्तों। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सब्सिडी का जो यहाँ पे स्लैब दिया गया है, आपको थर्टी थाउजेंड पर किलोवाट का सब्सिडी दिया जाता है, यानी कि अप टू टू किलोवाट। यानी कि अगर आप एक किलोवाट कनेक्शन के लिए, यानी कि एक किलोवाट सोलर रूफटॉप के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको थर्टी थाउजेंड का सब्सिडी दिया जाएगा वहाँ पे। अगर आप टू किलोवाट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सिक्सटी थाउजेंड तक सब्सिडी दिया जाएगा वहाँ पे। अगर आपको उससे ज़्यादा किलोवाट की आवश्यकता है, यानी कि अगर आपको थ्री किलोवाट कनेक्शन की आवश्यकता है तो आपको वहाँ पे सिर्फ एक्स्ट्रा एटीन थाउजेंड ऐड कर दिया जाएगा, यानी कि टोटल आपको सेवेंटी एट थाउजेंड मिलेगा अगर आप थ्री किलोवाट के लिए अप्लाई करते हैं। लेकिन याद रखिए, अगर आपको थ्री किलोवाट से ज़्यादा कैपेसिटी वाला सोलर प्लांट चाहिए तो आपको ज़्यादा सब्सिडी वहाँ पे नहीं मिलेगा दोस्तों। सेवेंटी एट थाउजेंड यानी कि अठहत्तर हज़ार इसकी लास्ट सीमा रखा गया है, उससे ज़्यादा आप सब्सिडी नहीं ले सकते। सो, एक से तीन किलोवाट तक आपको सब्सिडी मिलेगा। तीन किलोवाट से ज़्यादा अगर आप तीन किलोवाट से ज़्यादा अगर आपकी आवश्यकता है तो आपको तब भी सेवेंटी एट थाउजेंड यानी कि अठहत्तर हज़ार का सब्सिडी मिलेगा, लेकिन आपका प्रोजेक्ट कॉस्ट जो है वहाँ पे बढ़ जाएगा दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, आपको डिटेल्स यहाँ पे बताऊंगा। पीएम सूर्य घर की जो वेबसाइट है वहाँ पे डिटेल्स दिया गया है, वहाँ पे एक कैलकुलेटर दिया गया है कि आप एक किलोवाट के लिए आपका एस्टिमेट प्रोजेक्ट कॉस्ट कितना है, दो किलोवाट के लिए कितना है, आपको सब्सिडी कितना मिलेगा, एस्टिमेट कस्टमर शेयर कितना है, वगैरह वगैरह सभी हम यहाँ पे चेक करेंगे दोस्तों। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम एक किलोवाट की कनेक्शन लेते हैं तो आपके लिए एस्टिमेट प्रोजेक्ट कॉस्ट यानी कि आपको खर्चा करना पड़ेगा टोटल पचास हज़ार रुपये, ठीक है, उसमें सब्सिडी आपको मिलेगा तीस हज़ार, तो आपके हाथ से खर्चा हुआ बीस हज़ार रुपये। रूफटॉप एरिया यानी कि सोलर प्लांट लगाने के लिए एरिया कितना चाहिए, आपके पास रूफटॉप यानी कि छत होना चाहिए या फिर कोई सुइटेबल एरिया होना चाहिए जहां पे आप सोलर प्लांट लगवा सकते हैं। रूफटॉप एरिया 130 स्क्वायर फुट या फिर 12 स्क्वायर मीटर की जगह चाहिए। और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन यहाँ पे होगा दोस्तों, देखिए 4.32 किलोवाट आवर पर डे।
ठीक है। और टोटल बिजली जो जनरेट होगा एक साल में वो है पंद्रह सौ छिहत्तर किलोवाट आवर, ठीक है। और बाकी सारे फाइनेंशियल सेविंग्स ये वगैरह दिया गया है वहाँ पे, उसके बारे में मैं नेक्स्ट बात करूँगा, ये क्यों फ्री यानी कि मुफ्त बिजली क्यों कहा जा रहा है, ठीक है। तो आज हम जानेंगे, आज हम अभी जो है वो जान रहे हैं इसके सब्सिडी स्लैब के बारे में। नेक्स्ट सब्सिडी, अगर आप दो किलोवाट कनेक्शन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एक लाख रुपए खर्चा करना पड़ेगा, जिसमें से सब्सिडी आएगा साठ हज़ार रुपये, यानी कि आपके हाथ से एस्टिमेटेड कंज्यूमर शेयर जो है वो है फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। रूफटॉप एरिया 200 स्क्वायर फुट की होना चाहिए या फिर 19 या जिसको 19 स्क्वायर मीटर कहा जाता है उतना एरिया होना चाहिए आपके पास। बाकी जो इलेक्ट्रिक जनरेशन है वो डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक उसी तरह अगर आप थ्री किलोवाट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एस्टिमेट प्रोजेक्ट कॉस्ट मान के चलना है कि आपके हाथ से टोटल एक लाख पैंतालीस हजार खर्चा होगा, जिसमें से आपको सब्सिडी अठहत्तर हजार की आ जाएगा from the government of India, यानी कि आपके हाथ से एस्टिमेटेड कंज्यूमर शेयर जो है वो सिक्सटी सेवन थाउजेंड आपको खर्चा करना पड़ेगा। नेक्स्ट, अगर आपको तीन किलोवाट से ज़्यादा आवश्यकता है, ज़्यादा कैपेसिटी की सोलर प्लांट आपको लगवाना है, सो याद रखिए दोस्तों, ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये रेसिडेंशियल पर्पज़ के लिए बात कर रहा हूँ, ये कमर्शियल या फिर अदर कोई कैटेगरी के लिए मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ये रेसिडेंशियल के लिए मैं बात कर रहा हूँ, आपके, आपका जो घर है, रहने वाला घर है उसके लिए बात कर रहा हूँ। तो अगर आप चार किलोवाट के लिए आवेदन करते हैं तो आपको प्रोजेक्ट कॉस्ट जो है एक लाख पचासी हज़ार यानी कि one lakh eighty five thousand आपको खर्चा करना है, जिसमें सब्सिडी आएगा सेम अठहत्तर हज़ार। याद रखिए थ्री किलोवाट से अप टू टेन किलोवाट आप जितना भी चाहे कनेक्शन ले सकते हैं, लेकिन आपको अठहत्तर हज़ार से ज़्यादा सब्सिडी नहीं मिलने वाला है। तो अठहत्तर हज़ार यहाँ पे सब्सिडी है। एस्टिमेटेड कंज्यूमर शेयर यानी कि आपके हाथ से आपको एक लाख सात हज़ार खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है। ये है दोस्तों आपका जो सोलर रूफटॉप एरिया का कैलकुलेटर। आपको कौन से कैपेसिटी का कनेक्शन चाहिए, कितना सब्सिडी मिलेगा, आपके हाथ से कितना खर्चा होगा। तो आशा करता हूं यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल गया होगा दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों ये क्यों मुफ्त बिजली घर कहा जा रहा है, जैसे कि आपको थोड़ा बहुत पैसा भी आपके हाथ से खर्चा करना पड़ता है, उसके डिटेल्स, उसकी जो कंप्लीट डिटेल्स है मुफ्त बिजली घर, वो डिटेल्स मैं आपके सामने जरूर लेके आऊँगा दोस्तों। तो इसलिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में आपकी कोई भी राय हो हमको लिख के ज़रूर भेजिएगा दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।